लैंड फॉर जॉब मामले में tejashwi Yadav पर समन जारी हुआ है, यानी कोर्ट द्वारा कह सकते हैं कि अब उस पर सुनवाई होगी और तेजस्वी को इसमें सजा मिलने की भी बातें सामने आ रही है। हम इन तमाम बातों को समझते हैं और भी बिहारी बिहार की राजनीतिक दावपेच की बातें। वरिष्ठ पत्रकार Srikanth pratyush हैं हमारे साथ। सर, जिस प्रकार से tejashwi Yadav के ऊपर ये कोर्ट का जिस प्रकार से यह निर्णय आया है जमीन के बदले नौकरी का, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, अभी tejashwi Yadav फंसे नहीं हैं, लेकिन उनके खिलाफ इस मामले में मुकदमा चलाने का परमिशन कोर्ट ने दे दिया है। पहले लैंड फॉर जॉब स्कैम में tejashwi Yadav का नाम नहीं था, लेकिन बाद में जांच पड़ताल में सीबीआई का दावा है कि एक बंगला सामने आया जिसकी कीमत करोड़ों में है, उसका कनेक्शन जुड़ा हुआ है लैंड फॉर जॉब स्कैम से।
फ्लैट जी जी जी
और उस मामले में अब सीबीआई ने कोर्ट से परमिशन मांगा था tejashwi Yadav को आरोपी बनाने के लिए, कोर्ट ने परमिशन दे दिया है, तो मुश्किल तो बढ़ेगी।
जी जी।
tejashwi Yadav और Lalu Yadav, राबड़ी देवी, मीसा भारती सबको चार अक्टूबर को कोर्ट में शामिल होना है, समन जारी हुआ है।
तो क्या इसका असर जो अभी वर्तमान में बिहार सरकार चल रही है उस पर पड़ेगी?
अब ये कहना बड़ा मुश्किल है कि असर पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, लेकिन मुझे लगता है कि मामला लंबा चलेगा, इतना जल्दी कुछ नहीं होने वाला है। अगर मुझे लगता है कि tejashwi Yadav को जमानत लेनी पड़ सकती है, जमानत अगर नहीं लेंगे तो जेल जाना पड़ सकता है, तो जमानत तो लेंगे ही tejashwi Yadav.
जी। जी।
राहुल गांधी की तरह लड़ेंगे नहीं ना, क्योंकि वो कह रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि इस मामले में दम नहीं है।
नहीं, सदस्यता भी जा सकता है, उप मुख्यमंत्री भी।
tejashwi Yadav कह रहे हैं कि इस मामले में दम नहीं है। उनकी पार्टी के लोगों का कहना है कि जब Lalu Yadav रेल मंत्री थे तो tejashwi Yadav को मूछ भी नहीं आई थी, ठीक से जवान भी नहीं हुए थे, नाबालिग थे।
जी। जी।
तो
तो इतना प्रॉपर्टी कैसे हो गया उनके नाम पे? जो अभी साथ हैं जदयू के एक प्रवक्ता हैं, वह काफ़ी पोल खोल किया करते थे तेजस्वी पर, और अभी तो अब भाजपा कर रही है।
देखिए, tejashwi Yadav के नाम पर प्रॉपर्टी है, लेकिन वो प्रॉपर्टी tejashwi Yadav ने बचपन में तो खरीदा नहीं होगा, Lalu Yadav जी ने ही खरीदा होगा, और उसी को आधार बनाकर सीबीआई उनको घेर रही है।
नहीं, घेर रही है।
लेकिन ये सच है कि जब Lalu Yadav रेल मंत्री थे तो tejashwi Yadav नाबालिग थे और सीधे तौर पर उनको दोषी नहीं ठहराया जा सकता है।
जी। जी।
ठीक है, पिता ने अगर बेटे के नाम से कोई प्रॉपर्टी खरीद ली तो बेटा थोड़ा जिम्मेवार होगा, पिता ही होगा।
हम्म।
ये तो दलील हो सकती है, लेकिन कानून के दांव पेच अलग होते हैं, कानून की भाषा अलग होती है और वो तो लड़ना पड़ेगा, फेस करना पड़ेगा।
हम्म। अच्छा, कई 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 बार ये कहा जाता है सीबीआई और ईडी जो है यह सरकार का मतलब कि बंधक है, तोता है, कई बार ये बोलते हैं, इसको कैसे देखते हैं?
देखिए, जिस तरह से कार्रवाई हो रही है विपक्ष के नेताओं पर, एक नेता नहीं है, tejashwi Yadav थोड़े हैं, पांच तो ऐसे, तीन तो मुख्यमंत्री ऐसे हैं जिनके गर्दन पर जेल जाने की तलवार लटक रही है।
जी। दर्जनों नेता हैं। जी।
झारखंड के मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन, कभी भी जेल जा सकते हैं, उनके पीछे भी ईडी सीबीआई सब लगी हुई है।
हम्म। जी। जी।
आप भूपेंद्र बघेल, वो भी जेल जा सकते हैं।
जी। हम्म।
इसके बाद अरविंद केजरीवाल जेल जा जेल जा सकते हैं, ममता बनर्जी के भतीजे जेल जा सकते हैं।
हम्म। जी।
तो ऐसे मुख्यमंत्री और उनसे जुड़े हुए एक दर्जन लोग हैं जो जेल जा सकते हैं।
जी।
विपक्ष के सैकड़ों नेता हैं जिनके पीछे सीबीआई ईडी लगी हुई है, तो सवाल उठना लाजमी है कि सत्ता सत्ताधारी दल के इशारे पर विपक्ष के नेताओं को निशाना बनाया जा रहा है।
जी। जी।
ये आरोप लगता भी रहा है और स्वाभाविक भी है, क्योंकि ईडी और सीबीआई की तरफ से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं उन्हीं उन्हीं नेताओं के खिलाफ की जा रही है जो विरोध में है, विपक्ष में है, और ऐसे नेताओं के खिलाफ की जा रही है जो बीजेपी के साथ आ जाएं तो बीजेपी की लड़ाई आसान हो जाएगी।
जी। जी। भाजपा नेताओं पर देखने को नहीं मिल, मिलता ये। विपक्ष। जी। जी।
अब हेमंत सोरेन झारखंड में है मजबूत, अगर वो आ जाएंगे तो बीजेपी की लड़ाई झारखंड में आसान हो जाएगी, ठीक है।
जी।
उसी तरह से भूपेंद्र बघेल अगर पार्टी तोड़ करके आ जाते हैं तो वहाँ उनकी लड़ाई बहुत आसान हो जाएगी।
जी। जी।
तो कई ऐसे जगह हैं, ममता बनर्जी आ जाएं तो बंगाल में लड़ाई आसान हो जाएगी।
जी।
तो कहा जा रहा है कि जो विरोधी दल के नेता हैं वो निशाने पर हैं और ईडी सीबीआई लगी है सबके पीछे, तो ये आरोप तो लगता रहा है।
जी। जी।
लेकिन सवाल ये उठता है कि tejashwi Yadav का राजनीतिक भविष्य क्या होगा, ये सवाल।
जी। अच्छा, ये, ये nitish kumar कह सकते हैं कि nitish kumar पर ये कई बार चलता है सृजन घोटाले को लेकर, ये थोड़ा तेजस्वी से हम नीतीश जी पर आएंगे, इसको कै-, कैसे देखा जाए? बार बार ये लगता है।
देखिए, बिहार में सृजन घोटाला हुआ है, उसकी सीबीआई जांच भी चल रही है, लेकिन nitish kumar का नाम तो अभी आया नहीं है।
जी। नहीं,
nitish kumar का नाम आएगा तब आप कह पाएंगे ना।
अब ना, नाम आएगा या नीतीश जी को ले आएंगे ये लोग ही पटी।
अब सरकार मोदी जी की है, वो तो जिसको चाहे सीबीआई ईडी के घेरे में ला दे, चाहे किसी की भी सरकार।
हम्म। हम्म। मोदी जी तो बड़ा सॉफ्ट दिख रहा है, मतलब बड़ा नरम, और इधर अमित शाह भी एक भी बार नाम नहीं लिए थे नीतीश जी का।
सरकार देखिए, सत्ता के शीर्ष पर जो बैठा हुआ प्रभु होता है, चाहे वो कांग्रेस की सरकार हो या बीजेपी की सरकार, सब लोग अपने राजनीतिक फायदे के लिए जांच एजेंसियों का इस्तेमाल करते रहे हैं।
जी। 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 ज्यादा कौन कर रही है, कांग्रेस करती थी या भाजपा करती?
बीजे बीजेपी भी कर नहीं, पहले थोड़ा कम होता था, लेकिन होता तो था, लेकिन अब थोड़ा ज़्यादा नेताओं के खिलाफ, देखिए भ्रष्टाचार के खिलाफ जैसे जैसे कार्रवाई हो रही है, भ्रष्टाचार का चेहरा उतना ही बड़ा नज़र आ रहा है, ये होता है।
हाँ। जी। जी। हम्म।
अब बिहार में ही देख लीजिए, भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई चल रही है, जैसे जैसे कार्रवाई हो रही है वैसे वैसे भ्रष्टाचार का बड़ा चेहरा सामने आ रहा है।
जी। जी।
तो कार्रवाई होगी तो चेहरा बड़ा सामने आएगा, कोई ज़रूरी नहीं है कि कार्रवाई गलत ही है। लेकिन जब विपक्ष के नेता ज़्यादा टारगेट पर आने लगे, देखिए कार्रवाई होगी तो सत्ताधारी दल के नेता भी फंसेंगे, लेकिन निशाने पर विपक्ष के नेता है तो इसलिए सवाल उठ रहा है।
जी। जी।
तो सरकार तो चाहे तो किसी को घेरे में ले सकती है।
tejashwi Yadav जेल जा सकते हैं क्या? ये सालों से खबर चलते रहती है ये।
देखिए, अब तो लैंड फॉर जॉब स्कैम में वो फंसते नजर आ रहे हैं।
जी।
कोर्ट ने भी परमिशन दे दिया मुकदमा चलाने का, जबकि उनकी पार्टी का कहना है कि जब रेल मंत्री जब थे Lalu Yadav तो उनकी मूछ भी नहीं आई थी, तो उनको कैसे दोषी ठहराया जा सकता है।
जी। हम्म। हम्म।
लेकिन कोर्ट ने तो परमिशन दे दिया मुकदमा चलाने का, मतलब कोर्ट ने मान लिया कि मुकदमा चल सकता है, तो नहीं तो उनको उनके खिलाफ वारंट भी जारी हो सकता है ना।
इसका दबाव। जी। जी।
तो अब मुझे लगता है कि tejashwi Yadav को जमानत लेनी पड़ेगी। अब चार अक्टूबर को समन जारी हुआ है, कोर्ट में पेश होंगे तब कोर्ट क्या स्टैंड लेता है, क्या कहता है, ये देखने वाली बात होगी।
जी। इसका एक महत्वपूर्ण बात है कि क्या इस पर सीधे तौर पर बिहार सरकार के ऊपर दबाव बनाने के लिए किया गया है, या दबाव बनेगी, या nitish kumar दबाव में आएंगे और इधर उधर हो जाएंगे? ये ये बड़ा सवाल।
अब देखिए, पिछली बार भी nitish kumar ने आरजेडी को क्यों छोड़ा था?
सत्रह में आरोप लगाते हैं कि ये भ्रष्टाचार के आरोप है, ये क्लियर करें तो हम।
tejashwi Yadav पर आरोप था और nitish kumar ने कहा था कि आप अपना स्टैंड रखिए, सफाई दीजिए, नहीं दिया उन्होंने, उन्होंने आरजेडी को छोड़ दिया, बीजेपी के साथ चले गए।
जी जी जी। क्या इस बार वैसा ही होगा?
इस बार आरजेडी के साथ हैं, वो सरकार चला रहे हैं, लेकिन अगर tejashwi Yadav को जेल जाना पड़ता है तो कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं।
जी। हम्म।
देखिए, हाल के दिनों में nitish kumar ने कई ऐसे संकेत दिए हैं, प्रधानमंत्री मोदी से राष्ट्रपति की भोज में मिलना, ठीक है, फिर उसके बाद महिला आरक्षण बिल का बिना शर्त समर्थन कर देना,
जी। जी। जी जी। हम्म।
कई ऐसे मामले सामने आए हैं।
One nation one election पर।
one nation one election पर सपोर्ट कर देना, फिर बिहार में कभी भी चुनाव हो सकता है, इसका संकेत तो उन्होंने दिया था।
जी।
ठीक वही बात दोहरा दिया अमित शाह ने भी बिहार में आकर कि बिहार में कभी भी इलेक्शन हो सकता है और बीजेपी की अगुवाई में सरकार बन सकती है।
जी।
तो जो nitish kumar कह रहे हैं वही बीजेपी भी कह रही है। बीजेपी पहले कहती थी कि उसका दरवाज़ा बंद है nitish kumar के लिए, अब बीजेपी का कोई नेता ये कहते नजर आ रहा है, प्रवक्ता भी नहीं कर रहा है।
जी। अब तो प्रवक्ता भी नहीं कह रहे हैं कुछ, साइलेंट साइलेंट हो जा रहे हैं, बोल रहे हैं।
अमित शाह भी चुपी साधे रहे।
हाँ।
उन्होंने निशाने पर लालू परिवार को लिया, Lalu Yadav को लिया, nitish kumar को निशाने पर सीधे नहीं लिया।
हम्म। जी।
तो बीजेपी भी सॉफ्ट दिख रही है। देखिए, बीजेपी की प्राथमिकता क्या है कि केंद्र में सरकार बने, बिहार बीजेपी की प्राथमिकता है ही नहीं।
जी बस। हम्म।
उसकी पहली प्राथमिकता है कि केंद्र की सरकार, मोदी की सरकार बने, और उसके लिए बीजेपी बाहें फैलाई हुई है।
हम्म।
nitish kumar जब आए, आना चाहे आ सकते हैं।
और नि, और nitish kumar के तोड़ने के बाद ये बातें कही जा रही कि आम आदमी पार्टी, सपा और ममता, ये तीनों कवर हो जाएंगे।
देखिए देखिए nitish kumar बड़े नेता हैं और 18 साल से मुख्यमंत्री हैं, और वो राजनीति क्या है, एक संवैधानिक किला है, उसमें जो घुसता है फंस जाता है, वो फंस जाता है, बाहर नहीं निकल पाता, लेकिन जो उसकी घेराबंदी करना जानता है वो जीतता है।
जी। मुख्यमंत्री। हम्म। हम्म।
तो nitish kumar संवैधानिक किले की घेराबंदी करने में माहिर खिलाड़ी हैं।
नीतीश माहिर हैं इसमें। जी।
आप देखिए ना भाई, कहा जाता है कि बिहार में जाति आधार पर वोट होता है, उनकी जाति के कितने लोग हैं?
जी।
2%, लेकिन वो 18 साल से मुख्यमंत्री हैं और आज की तारीख में भी उनके बिना बिहार में सरकार बनाना किसी के लिए संभव नहीं है।
जी। जी। जी।
Lalu Yadav के लिए भी मुश्किल है और नीतीश बीजेपी के लिए भी मुश्किल है।
जी। तो क्या बिहार में लालू प्रसाद यादव या भाजपा की इतनी बड़ी ये है तो उसमें घेराबंदी में नीतीश के सामने फ्लॉप हो जाती है भाजपा और आरजेडी नीतीश के सामने बार बार?
nitish kumar बैलेंसिंग फैक्टर है, बिना उनके यहाँ कोई लड़ाई जीती नहीं जा सकती आज की तारीख में।
जी। जी।
और पिछले 18 साल से मैं यही देख रहा हूँ, वो जिसके साथ जाते हैं उसी की जीत होती है।
जी।
लेकिन tejashwi Yadav भी बहुत ताकतवर नेता बनकर उभरे हैं Lalu Yadav के बाद, और उनका जो कनेक्शन है यादवों से वो इमोशनली है, मतलब दिल से यादव जुड़े हुए उनके साथ।
जी। जी। पार्टी कोई में हो मगर लालू जी के प्रति।
हाँ, अल्पसंख्यक मजबूरी कहिए या जो भी कहिए, उनकी मजबूरी है जुड़े रहना, और यादव दिल से जुड़े हुए हैं, दोनों मिलाकर ही अट्ठाईस परसेंट हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो तेजस्वी इतना मजबूत तो कोई नेता ही नहीं है बिहार में, ठीक है।
जी। जी।
बीजेपी के पास इतना सॉलिड वोट बैंक नहीं है। nitish kumar के अपने जाति का दो ही परसेंट वोट है, लेकिन nitish kumar ने अपने काम से, अपनी रणनीति से चौदह परसेंट से ज़्यादा वोट अपना बना लिया है। वो जहाँ भी जाते हैं चौदह परसेंट वोट लेकर जाते ही जाते हैं।
जी। जी।
तो जिसके साथ जाएंगे उसकी सरकार बनेगी। tejashwi Yadav पिछला चुनाव अकेले लड़े थे, आपको याद होगा।
जी।
Lalu Yadav जेल में थे, Lalu Yadav राबड़ी देवी की तस्वीर का भी इस्तेमाल नहीं किया, उनको राबड़ी देवी को कहीं कैंपेन में भी नहीं ले गए, और पचहत्तर सीटें जीतने में कामयाब रहे।
फिर भी
अब आरजेडी के लोग तो ये कहते हैं कि दस बीस ऐसी सीटें थीं जहां पर पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार से हार हुई आरजेडी की, वो जानबूझकर हरा दिया गया।
जी। प्रशासनिक हथियाया गया।
हाँ, लेकिन ये, ये कहना बड़ा मुश्किल है, जब तक जांच न हो और प्रमाण न मिले तब तक कैसे कह सकते हैं।
जी।
लेकिन tejashwi Yadav ने दमखम तो दिखा दिया कि उनमें दम है।
जी।
तो tejashwi Yadav को nitish kumar सीएम बनाए या न बनाए, वो तो सीएम एक दिन बनेंगे, इतनी मजबूत।
बनेंगे। तो लैंड land for job में जो ये ये बातें आई, उसमें nitish kumar अब कह सकते हैं कि इसमें क्या कुछ स्पष्टता से सर
देखिए, nitish kumar राजनीति के माहिर खिलाड़ी हैं और उनके लिए अब कुछ बचा नहीं है।
सेटिंग होइल है कि अभी होगा कुछ हो?
नहीं, उनके लिए महागठबंधन में कुछ बचा नहीं है।
हम्म। मान जाएंगे सीधे।
अब देखिए, प्रधानमंत्री पद के दावेदार नहीं है, वो खुद कह चुके हैं, और उम्मीदवार भी नहीं बनाया यूपीए ने, इंडिया गठबंधन ने, संयोजक भी नहीं बने।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
अब स्टीयरिंग सीट पर, गठबंधन के स्टीयरिंग सीट पर कांग्रेस बैठ गई है।
नीतीश जी को कुछ मिला नहीं।
तो nitish kumar के हाथ में आएगा क्या?
हम्म।
क्योंकि 2025 के चुनाव tejashwi Yadav के नेतृत्व में लड़ने का ऐलान कर चुके हैं, तो 2025 के बाद तो tejashwi Yadav को सीएम की कुर्सी भी सौंपनी पड़ेगी, और यहाँ लड़ाई में भी नहीं है कहीं।
हम्म। जी।
तो nitish kumar के पास कुछ है नहीं पाने के लिए, इंडिया गठबंधन के पास देने के लिए भी नहीं है उनको।
हम्म। रुक कर सकते हैं किधर भी।
लेकिन बीजेपी के साथ जाएंगे तो बीजेपी के पास उनको देने के लिए बहुत कुछ है, और nitish kumar के पास भी बीजेपी को देने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि बीजेपी के काम तो nitish kumar के बिना चलेगा ही नहीं।
हम्म। जी। हम्म।
और nitish kumar बीजेपी के साथ जाते हैं तो पाँच साल उनको मुख्यमंत्री बना देगी, और बिहार की बिहार बिहार की जनता को भी कोई तकलीफ नहीं होगी, क्योंकि nitish kumar से बेहतर मुख्यमंत्री का चेहरा कोई तो है नहीं, ना वो बीजेपी में है ना आरजेडी में है, कहीं नहीं है।
आगे रिचार्ज रिचार्ज हो जाएगा। जी।
तो nitish kumar दोबारा बीजेपी में आ जाएंगे तो राजनीतिक दलों को कष्ट हो सकता है।
हम्म।
वो ये आरोप लगा सकते हैं कि पलटू चाचा है, ठीक है ना, पलटते।
मोदी शाह को कोई कष्ट नहीं होगा।
लेकिन राजनीति में कौन नहीं पलटता है?
हम्म।
राजनीति उसी की सफल है ना जो मौका देख के
मगर इतना मगर इतना बार अल्टा पलटी की है कि nitish kumar कंफ्यूज कर देते हैं पूरा पॉलिटिक्स को।
नहीं, लेकिन जब भी उन्होंने पाला बदला है तो राजनीति को की जरूरत को देखते हुए बदला है।
जी।
बीजेपी बहुत दबाव बना रही थी, बीजेपी के साथ सरकार चला रहे थे, चालीस से चालीस तिरालीस विधायक हैं, बड़ी पार्टी तो है नहीं, बीजेपी के ज़्यादा विधायक थे, फिर भी मुख्यमंत्री थे, तो दबाव बीजेपी बना रही थी, वो सफोकेटेड महसूस कर रहे थे।
जी। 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 जी।
nitish kumar बीजेपी के साथ सरकार चलाते रहे हैं, लेकिन अपने एजेंडे पर कभी अपने सेकुलर क्रेडेंशियल के साथ समझौता नहीं किया।
हम्म। हम्म।
तो उनको लगा कि अब बीजेपी ज़्यादा दबाव बना रही है और उनको सेकुलर क्रेडेंशियल से समझौता करना पड़ेगा, तो छोड़ दिया। अब आरजेडी के साथ हैं और उन भ्रष्टाचार से भी वो समझौता नहीं करना जानते हैं, मजबूरी में है, ठीक है।
जी।
लेकिन जब tejashwi Yadav फंसेंगे, उनके जेल जाने की नौबत आ जाएगी, तो nitish kumar क्या करेंगे?
मजबूरी में फिर से।
जा सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि tejashwi Yadav के राजनीतिक भविष्य पर कोई बड़ा असर पड़ेगा, क्योंकि ऐसा नहीं लगता कि तुरंत उनको सुनवाई होगी या उनको सजा हो जाएगी और चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, मुख्यमंत्री नहीं बन, ऐसा अभी होने नहीं जा रहा।
जी। हम्म। मुश्किल है।
चारा घोटाला आज से थोड़ा चल रहा है, छियानवे से चल रहा है ना जांच,
हम्म। जी, तीस साल लगभग मोटा मोटी हो।
समझिए। और Lalu Yadav जेल कब गए? तो मुझे लगता है कि तेजस लंबा चलेगा और tejashwi Yadav का राजनीतिक कद लगातार बढ़ रहा है और उन्होंने साबित किया है।
लंबा चलेगा ये मामला।
nitish kumar के साथ एज ए डिप्टी सीएम उन्होंने खुद को साबित भी किया है और उनके लोग उनके साथ खड़े हैं दुख सुख में। अगर वो जेल जाते हैं, उनके खिलाफ मुकदमा आगे बढ़ता है, उनके पिता को जेल भेजा जाता है, तो और गोलबंदी मजबूत होगी उनके पक्ष में।
राजनीतिक सिंपैथी भी लेंगे थोड़ा सहानुभूति।
हाँ, क्योंकि वो कहेंगे ना कि देखिए हम लड़ रहे हैं, बीजेपी के खिलाफ बोल रहे हैं, तो बीजेपी हमको फंसा रही है।
जी।
और उनके समर्थक तो पहले से ही गोलबंद हैं और गोलबंदी बढ़ेगी।
जी।
अगर tejashwi Yadav अपने एजेंडे को लागू कर दें, जैसा कि उन्होंने ऐलान किया था कि आरजेडी अब ए टू जेड की पार्टी होगी, मतलब हर जाति को प्रतिनिधित्व मिलेगा, लेकिन उतना मिला नहीं।
जी। जी। जी।
यादव मुसलमान ज़्यादा अभी पार्टी में दिखते हैं, भूमिहार, ब्राह्मण, राजपूत कम है अभी भी।
जी। जी।
अगर उनको सही प्रतिनिधित्व दे देते हैं तो मुझे लगता है कि tejashwi Yadav को हराना बड़ा मुश्किल काम हो जाएगा बिहार में।
जी। चलिए, तो ये बात कर रहे थे हम लैंड फॉर जॉब मामले में, यानी कि जमीन के बदले नौकरी वाले में tejashwi Yadav फंसते हुए नजर आ रहे हैं। इसको लेकर अभी बात कर रहे थे वरिष्ठ पत्रकार Srikanth pratyush जी से। बाकी मेरा नाम रविकांत हुआ, धन्यवाद।